Hi honey bees, welcome to coffee bee. बात करेंगे झूठे जनाब के पिछले और अगले दोनों वाले ब्लॉग के बारे में। मुझे थोड़ा सर्दी ज़ुकाम है तो ऊपर नीचे हो जाए तो माफ़ कर देना, ऐसा मत बोलना कि कोई और है कोई और है, कोई और नहीं है, मैं ही हूँ। लेकिन एनर्जी थोड़ी कम रहेगी क्योंकि मेरी थोड़ी तबीयत ख़राब सी है, सर्दी ज़ुकाम है और मुझे थोड़ा दर्द भी हो रहा है, ठीक है, ऐसा कमर वमर पे। अच्छा जी, तो जनाब का मैंने ब्लॉग देखा। जनाब जो है किचन में भी छपरी बने पड़े हैं, चश्मे पहन पहन कर, है ना पिपी, है ना पिपी, और मैडम छपराई <laughs> हक से हक से कह रही, हक से कर रही। अरे जाओ हक वाली, हक से मैं बोल रही हूँ, कंघी खरीद लो और बाल बनवा लो। चलो चलो जाओ जाओ, अच्छी बच्ची, अच्छी औरत, सॉरी बच्ची तो नहीं है, लेकिन बच्ची बनने का बड़ा शौक है टाटू को, चाहे ये मोटर लाफी को, दोनों को ही। अब तो नौबत ये आ गई है ना, इतने बुरे दिन आ जाएंगे जनाब और मैडम के, मैंने कभी सोचा नहीं था। जनाब और मैडम टाटू और प्यारों को कॉपी कर रहे हैं, मतलब टाटू की तरह मैडम भी जो है बेबी बॉयज में बातें करती है, <laughs> है नो है नो, क्यूट बनने का नाटक करती। मैडम आप पे शोभा नहीं देता, आप एक टीनेज बच्ची की, सॉरी आप एक बच्चे की माँ हो ना, बेबी बॉय की मम्मी हो, है ना, तो मैडम ये शोभा नहीं देता बच्चियों की तरह हरकतें करना। प्यारू को कॉपी कर रहे हैं, हमारा हमारा नाम प्यारू नहीं टाटू है, तुम हमारा पता नहीं कितनी बार नाम बदलोगी, अगर टाटू बोली तो टाटू बोलो, प्यारू हमारे गुटकू का नाम है, समझे कि नहीं? ओके टाटू। अच्छा जनाब जो है आ, उनको लगता है कि जनाब अगर <laughs> व्लॉग नहीं बनाएंगे तो पता नहीं दुनिया इधर की उधर हो जाएंगी, तो एक्सप्लेनेशन देते हैं। एक तो महा बोरिंग व्लॉग के लिए एक्सप्लेनेशन क्यों देते हैं, चाहे मोटर लाफी का चाहे जनाब हो। मोटर लाफी का तो चैनल डिलीट कर देने की ज़रूरत है, इतने महा बोरिंग महा पकाऊ व्लॉग होते हैं। और इसकी हिम्मत देखो भाई, thank you बोल रही थी कि व्लॉग जो है ट्रेंड में आ रहा था <laughs> आप लोगों ने बहुत प्यार दिया। मैडम का मुझे पूरा फंडा समझ आ गया, मैडम के व्लॉग्स का, मैडम के व्यूज़ का, ये जो आर्टिफिशियल व्यूज़ छाप रही हो ना मैडम, शर्म करो। सबसे पहले तो वो वीडियो जिस पे सबसे कम क्लिक थ्रू रेट होता है वो ट्रेंड में आया कैसे? जितने भी इसके व्लॉग है ना, सबसे कम क्लिक थ्रू रेट उसी वीडियो पे था, जो व्लॉग डाला था ना उसने, उस पर सबसे कम सीटीआर था, तो वो ट्रेंड में क्यों आया भाई? उसके जगह पे ये टाटू के जो ब्लॉग रहते हैं उसमें बहुत तगड़ा सीटीआर होता है, और मैं चेक भी करती रहती हूँ तो सीटीआर उसका तगड़ा रहता है, तो उसका ब्लॉग कभी ट्रेंड में आता ही नहीं है, इसके मिलियंस में व्यूज़ जाते हैं। लेकिन मैडम का पाँच लाख वाला जो ब्लॉग था वो गया ट्रेंडिंग में। कितने सारे ऐसे ब्लॉगर हैं जिसको मिलियन में व्यू आते हैं, लेकिन इनका वीडियो जो होता है ना, व्लॉग होता है, वो कभी ट्रेंडिंग में नहीं जाता। क्यों नहीं जाता? क्योंकि भाई ये सब ना यहाँ पे ये ट्रेंडिंग सेक्शन को मैनिपुलेट कर सकते हो। एट द सेम टाइम आप आर्टिफिशियल व्यूज़ भी ले सकते हो, जैसे कि बादशाह भाई थे, उन्होंने खुद ने एक्सेप्ट करा था कि वो फेक व्यूज़ खरीदते थे, क्योंकि भाई अच्छा नहीं लगता है ना, एक बहुत बड़ा सेलिब्रिटी है उसके गाने पे व्यू नहीं है तो कैसा लगेगा। सेम मैडम का है, मैडम का ईगो हर्ट हो जाएगा। पाँच लाख वाले वीडियो में मैंने फिर देखा दूसरे दिन एक मिलियन पे वो वीडियो चला गया, जबकि सीटीआर एकदम कम था। यूट्यूब रिकमेंड नहीं करेगा ज़्यादा, ना ही उसके इंप्रेशन ज़्यादा भेजेगा क्योंकि सीटीआर कम आया है। तो ये कम सीटीआर वाले ब्लॉग पे achanak se एक मिलियन व्यू कैसे चले गए, मुझे समझ नहीं आया।
तो मक्खी मैडम और ये जो उनकी मैनेजर है ना, उनको अच्छे से पता है कैसे आए। अब देखो ये लोग, ये स्पेशली जो जनाब का लेटेस्ट ब्लॉग है उसमें एफर्ट क्यों दिख रहे हैं? एफर्ट इसलिए दिख रहे हैं क्योंकि मक्खी मैडम के व्यूज़ आ ही नहीं रहे, वो आर्टिफिशियल है। जो पाँच लाख बाद में ना आर्टिफिशियल है, क्योंकि मक्खी मैडम ऐसा नहीं दिखाना चाह रही कि टाटू के जो है वन पॉइंट फोर तक पहुंच रहे हैं और मक्खी के इतने कम कैसे। तो मक्खी मैडम को भी अभी इनसिक्योरिटी हो गई ना कि मैं सेलिब्रिटी हूँ, मुझे पाँच लाख व्यू आ कैसे सकते हैं। और ट्रेंड में गया <laughs> आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया ट्रेंड में। अरे ट्रेंड में काय का गया था, तुम्हें भी पता है ट्रेंड में कैसे जाते हैं ब्लॉग, और किसी के भी जा रहे हैं ना, बहुत सारे ऐसे भी क्रिएटर होते हैं ना जिसके होते खाली एक, एक लाख सब्सक्राइबर, दो लाख सब्सक्राइबर, लेकिन फिर भी उसके व्लॉग ट्रेंड में रहते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि ऐसा करने से ना जो भी आएंगे वो उनको ऐसा होगा क्यूरियोसिटी कि भाई आखिर इसमें है क्या ऐसा जो ट्रेंड में है, तो चेक करते तो उनके भी व्यूज़ जाते हैं। तो ये पूरा ऐसे चलता रहता है सिस्टम, ठीक है। और achanak se itna ज़्यादा इसीलिए ये लोग जो है अभी थोड़े एफर्ट, मैंने देखा ना जनाब के लेटेस्ट ब्लॉग में एफर्ट दिख रहे हैं, पहले जैसे नहीं है। खैर इतने भी एफर्ट नहीं डाले, अभी भी है ही, मतलब दस प्रतिशत उसने एफर्ट डाले। तो ऐसा इसलिए क्योंकि उनको अच्छे से अपनी औकात पता चल गई है कि देखो मैडम के व्यूज़ नहीं आ रहे, उनका करियर डूब गया व्लॉगिंग का। अब अगर जनाब ने होशियारी मारी तो जनाब का भी डूब जाएगा। देखो बहुत सारे ब्लॉगर आजकल ये कर रहे हैं, ये आर्टिफिशियल व्यू का ना बहुत चलता है। मैं देखती हूँ कि कुछ होता नहीं, लेकिन व्यूज़ इतने रहते हैं और सबको ये रहता है कि भाई अरे ये तो बहुत अच्छा ब्लॉगर होगा, इतने व्यूज़ आ रहे हैं। देखो थोड़ा बहुत आर्टिफिशियल भी लोग करते हैं ताकि you know दिखे ऑडियंस को, ऐसा देखने में अच्छा लगे कि इतने सारे व्यूज़ है, कुछ तो बात होगी। तो ऐसा ज़्यादातर नहीं होता है भाई, कितने ही पैसे लगते हैं उन लोगों को, है ना, जो महीने का अच्छा खासा कमाता है ठीक है, थोड़ा परचेस कर लेगा ताकि अच्छा दिखे, एक अकाउंट अच्छा दिखे। फिर ट्रेंड में भी आ जाते हैं ब्लॉग, जैसे कि मक्खी का आ जाता है। देखो बहुत सारे लोग जो है जेन्युइन है, उनकी रीच तगड़ी है। ये सौरव जोशी हो गया, रसगुल्ले की भी रीच तगड़ी है, लखन हो गया उनकी भी रीच तगड़ी है। फिर अपना ये जो अभी ये जो बिहार वाली जो नहीं थी देवरानी जेठानी, उन लोगों की भी, क्योंकि वो ऑडियंस उनकी एक जो टारगेटेड ऑडियंस है वो वहीं के लोग हैं, तो वो उनका सी टी आर अच्छा आता है तो वो जेन्युइन रीच रहती है। लेकिन बाकी जितने कोई कोई देख लो आप ट्रेंडिंग में आते खाली एक लाख व्यूज़ रहते लेकिन ट्रेंडिंग में है तो वो फेक रीच रहती है। तो मक्खी मैडम का भी सेम हाल है। मैंने, मैं ध्यान गड़ाए बैठी थी मक्खी मैडम पे कि कैसे एक मिलियन तक पहुंच जाता है फटाक से। सी टी आर इतना कम आया तो एक मिलियन पे गया कैसे और ट्रेंड में आया कैसे? जो वीडियोस का सी टी आर कम है वो ट्रेंड में आ ही नहीं सकता पहली बात। तो मक्खी का वीडियो ट्रेंडिंग में गया कैसे और एक मिलियन पे पहुंच गया। <laughs> वाह मक्खी। तो मैडम का ईगो अभी जो है ना, बात ईगो पे आ गई है कि रसगुल्ले के भाई इतने व्यूज़ कैसे आ रहे हैं, रसगुल्ले के इतने व्यूज़ आ रहे हैं, मेरे आ नहीं रहे। तो मक्खी मैडम ने सब दिल पे ले लिया। अब मक्खी मैडम भरी पड़ी है लेकिन बोल नहीं सकती है। वैसे इन लोगों का नया तरीका है बातों बातों में सब कुछ बोल देने का। अब ये सॉरी टू से का पार्ट नहीं लाएंगे, ना ही कितनी नेगेटिविटी फैलाओगे का पार्ट लाएंगे, ये बातों बातों में बता देते। जैसे मक्खी ने बोला था ना <laughs> आप रेडी होके आए हो, फिर सब लोग मुझे बोलते कि कंघी नहीं करती हो, ये नहीं करती हो। ऐसा ही तो बोलते, कंघी नहीं करती हो तभी तो बोल रहे हैं। और जब बाहर जा रही थी जनाब के साथ घूमने के लिए तो क्या इंग्लिश झाड़ थी, जब जनाब के सामने उसको पता है कि जनाब को डगलन डच है, जनाब को आती नहीं है, तो जनाब चीज़ें चीज़ें पे लग जाएंगे, हे ए बिला baby where are we going घूमी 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 फाइनली पापा के साथ घूमी घूमी। पापा इज़ गोइंग घूमी घूमी। वाह, बहुत अच्छी इंग्लिश है भाई। सही है कैबिन क्रू और घूमने भी गए तो वो जियो मॉल में, ठीक है? ऐसा कभी बच्चे को बेचारे को मुझे लगता है ना सनलाइट ना कभी पार्क में लेकर जाना, कुछ नहीं। जाएँगे तो जियो मॉल में एसी वाली कार में बैठा कर वही वाले मॉल में, बस हो गया घूमना फिरना। और सच में मक्खी मैडम की ऐसी हालत देखकर ना मुझे हँसी आ रही थी, ना उसने कंघी करी और जो है झोला छाप सूट पहनकर निकल ली। और फिर जो है लोगों को सुनाती है कि मुझे ऐसा बोलते रहते तो कर लो लो भाई कंघी, एक बार कोलैब ही कर लो, कोलैब के बहाने ही अपने बाल बना लो। कितना ज़्यादा डेंड्रफ जम गया होगा, मुझे लगता है जुए भी पड़ गई होगी मक्खी मैडम के बालों में, क्योंकि ऐसे खुजाती रहती है। एक बार जो उसकी सास ने ताना मारा था कि हमारी बहू जो है इतने टाइम से नहाई नहीं है, मतलब चार दिन से नहाई नहीं है, ऐसा शर्मिली जी ने बोला था। तो सोच लो भाई, इतनी मतलब लोग इसको क्लासी क्यों बोलते हैं मुझे समझ नहीं आता। ये क्लासी किस एंगल से है भाई? ना बाल बनाती है, झोला छाप सूट पहनती है और ना ढंग से रेडी होती है। ठीक है, किसी के लिए नहीं, अपने पति के लिए भी नहीं, खुद के लिए। इंसान आईना देखते तब तो उसको होता है ना तकलीफ कि भाई मैं क्या क्या बन गई हूँ मैं, ऐसा तो होता है ना सेल्फ रियलाइजेशन। ऐसा कुछ नहीं मक्खी को, बस हो गया, बेबी बॉय कर दिया, हो गया, अभी ज़िंदगी से क्या ही है, ऐसा हो गया मक्खी का। लेकिन मक्खी जी आप व्लॉगिंग बंद कर दो, क्योंकि आप गलत इन्फ्लुएंस पहुंचा रहे हो लड़कियों को, औरतों को, सबको, कि बच्चे होने के बाद ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है। और दुबई के शेख जनाब का अभी भी थकान नहीं उतरी है, अभी भी जनाब जो है थकान थकेला ही है, बोल रहा है कि चीज़ें हो गई थी, आपको तो पता ही है कि वो जो शो एक महीना हो गया उसको ख़त्म हुए भी, जनाब की थकान है कि ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। और बोल रहे कि मैं दुबई चला गया था, फिर रमज़ान आ गया। भाई दुबई में तुम गए थे, कौन सा पहाड़ तोड़ने गए थे? रिलैक्स होने के ही पर्पज़ से गए थे ना। <laughs> मैं क्यों रिलैक्स होने दूँगी जनाब को, मैं तो खूब जनाब को घुमाया, मैंने ये खाया, मैंने फ्लेवर योगर्ट खाया, मैंने यम्मी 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 खाना खाया, जनाब के कान में मैं यम्मी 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 करती थी, तो जनाब को सुकून कैसे मिलेगा गाइस, मैं जब तक हूँ नो सुकून। <laughs> अब मुझे लगता है कि मैडम मैडम का ना कोई तो पेज ढीला हो गया कि क्या उसके साथ तकलीफ है वो जाने भाई, मतलब इतना अबनॉर्मल कौन बिहेव करता है। इस बात के लिए खुश हो रही थी और ओवर एक्टिंग कर रही थी <laughs> मैंने चकमा दे दिया, मैंने पचका जो है मेरा नहीं होगा, मैंने चकमा दे दिया, मैंने ये गिरा दिया था, लेकिन आप जो है रिकॉर्ड नहीं कर पाए, <laughs> मैंने आपको चकमा दे दिया। देखो ये दिन आ गए ब्लॉगर्स के कि उनको ये सब दिखाना पड़ रहा है कि इसका पचका हो गया, इसने चकमा दे दिया, और जनाब बोले गाइस लेकिन इसका पचका हो गया है, तो आपने इसी के मुंह से सुन लिया, तो देखिए ये पचका करती रहती। वाह जनाब, जनाब भी वही है कि उसको बड़ा मज़ा आता है बीवी की इंसल्ट करने में, माँ की इंसल्ट करने में, माँ को मोटी बोलने में, बीवी को ऐसा करने में जनाब को बड़ा मज़ा आता है। वैसे ये है भी इस लायक मोटर लाफी का, लेकिन फिर भी जनाब जनाब है भाई साहब। अच्छा जी, अब बात करते हैं जनाब के दूसरे ब्लॉग की, यानी कि कल वाले ब्लॉग में, जहाँ पे मक्खी मैडम जो है, यानी कि मम्मा मैडम, मम्मा मक्खी, मम्मा मक्खी के दो बच्चे जो कि एक्नॉलेज करती है। एक तो जनाब, जो कि खुद उसने बताया जनाब ने कि मैडम ने उसको माँ की तरह प्यार दिया है, माँ की तरह प्यार दिया है, और मैडम तो बोलती है कि मुझे जनाब ने लाइफ दी है। तो ये इनका समझ नहीं आ रहा कि भाई कौन किसका माँ बाप है भाई।
मैडम जनाब की माँ है और मैडम ने झलक में ये क्लेम किया कि जनाब ने उनको ज़िंदगी दी है तो ज़िंदगी तो बाप देता है। तो आपस में ही एक दूसरे के माँ बाप भी है और ऐसा भी है, ये इनका मुझे समझ नहीं आ रहा, रिलेशन बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग है। इतना तो रीजनिंग में वो ब्लड रिलेशनशिप का जो आता है था ना, जिसको पता होगा कॉम्पिटेटिव एग्जाम के जो तैयारी कर रहा होगा, रीजनिंग में आता है ब्लड रिलेशन, वो भी इतना टफ नहीं होता है उसके भी क्वेश्चन जितना मैडम और जनाब का जो है उलझा हुआ रिश्ता है। अच्छा जी, तो मम्मा मैडम जो है वो बेबी जो है, बेबी मैन चाइल्ड को बियर्ड में सीरम लगा रही थी, ये बोलकर कि आपकी आपकी बियर्ड में जो है वाइट वाइट सा आ रहा है। अच्छा, क्या वाइट वाइट सा आ रहा है? डेंड्रफ, डेंड्रफ नहीं, लेकिन बुढ़ापे के बाल हो गए भाई, एक वक्त पे तो सफ़ेद होते ही है, अभी हो रही है जनाब की बियर्ड जो है वाइट, उसमें क्या हो गया मक्खी मैडम? और थोड़ा वो सीरम जो है ना वाइट वाइट सा हो रहा है ना, आपके आँख के नीचे भी काला काला सा कुछ हो रहा है, वहाँ पे भी थोड़ा सीरम लगा लीजिए अगर बहुत ज़्यादा सुकून हो रहा है आपकी ज़िंदगी में, मुझे लग रहा है इस वजह से घने घने डार्क सर्कल आ गए। अब देखो भाई, उसको कोई जेनेटिकली डार्क सर्कल नहीं है या ऐसा कुछ भी नहीं है। जो इंसान, जिस इंसान को गिल्ट होता है ना, कुछ तो पछतावा होता है ना, उसको इतने बड़े बड़े डार्क सर्कल आता है क्योंकि वो सुकून की नींद सो नहीं पाता है। वो चाहे जितना सुकून सुकून वो चिल्लाए, तीन वर्ड बोल दे अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह बहुत सुकून है, लेकिन सुकून होता नहीं, वो आँख पे दिख जाता है, इंसान को देख के समझ आ जाता है। और ये जो खाली वज़न बढ़ना, यानी कि अच्छे घर में खाते पीते कुछ चिंता नहीं है इसलिए नहीं, वज़न जो है ना टेंशन में भी बढ़ता है, ठीक है। वज़न इंसान का स्ट्रेस की वजह से भी बढ़ता है। ऐसा नहीं है कि खाली तुम एक संपन्न परिवार से हो या तो तुम्हारी मर्जी जो खा रहे अच्छा खा रहे हो तो वज़न ऐसा नहीं होता। वज़न टेंशन के मारे, स्ट्रेस के मारे, ओवर ईटिंग भी इंसान करता है, जिस वजह से होता है। कोई इंसान जो है स्ट्रेस के मारे खाना ही एकदम कम कर दे तो एकदम गल जाता है, और कोई इंसान जो है स्ट्रेस के मारे ओवर ईटिंग करता है तो उसका वज़न बढ़ जाता है। तो ऐसा है मैडम के केस में ओवर ईटिंग हो रहा है, लेकिन वो जो है पुराने पापों की वजह से हो रहा है, कुछ तो मैडम को याद आ रहा है, है ना, सोने नहीं देता, वैसे वैसे ही होता है। मैडम से अच्छा तो मैं भालोपी को मानूंगी बहुत चीज़ों में। भालोपी के साथ जो हुआ था ना पिछले रमज़ान में, भालोपी आज भी वो याद करती रोने लगती है मुझे, वो ऐसा वो बता भी रही थी और उसको देख के भी समझ आता था कि उसको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई है। और आज भी जब भी वो बोलती है कि फ्रेंड्स हमें रोना आता तो उसी चीज़ों को लेकर उसको रोना आता है। तो भालूपी देखो, वो बच्चा इस दुनिया में आया भी नहीं, उसके लिए उसको इतना पश्चाताप है, इतना उसको गिल्ट है कि उसकी लापरवाही की वजह से या तो उसकी अनहेल्दी लाइफस्टाइल के चलते, वो बीमारी के चलते वो बच्चा आ नहीं पाया। तो तो भालूपी जो है वो माँ नहीं बनी, लेकिन उसके अंदर मातृत्व तो है। और दूसरी जगह समझ जाओ मैं किसकी बात कर रही हूँ, वो तो बुरा मना ही कर देती कि नहीं नहीं ऐसा है ही नहीं। लेकिन मैंने एक चीज़ ज़रूर नोटिस करी थी कि जैसे ना neha faizi ने रिवील करा था कि ऐसा ऐसा सीन है मासूम रिश्ते का, गायब हो गए 21 दिन के लिए पूरा गायब हो गए, आए ही नहीं, पति पत्नी दिखे ही नहीं। मतलब अगर सोचो मैं ही हूँ, ठीक है, मेरे बारे में कल को कोई क्लेम करे कि ये तो बहुत बड़ी बड़ी बातें करती है, इसने तो अपने बच्चे को छोड़ दिया, अगर मैं ना चीर फाड़ दूँ ऐसे बंदों को जो कि क्लेम करे ऐसा, और अब अगर कोई क्लेम कर रहा है तो भाई है ही नहीं, तो मैं मैं तो कॉन्फिडेंस रहूँगी ना, मैं उसको बोलूँ कि मैं कोर्ट पहुँचा दूंगी, मेरे अगर डिफेम कर रहे हो मुझे कि इसका बच्चा है बच्चा नहीं, वो पति पत्नी गायब हो गए, गायब हो गए, दिखे ही नहीं, कैसे, क्यों?
इतना तो नहीं गायब हुए। और फिर आकर एकदम एटीट्यूड से कि ये है हमारा लेवल, जो एक बॉडी लैंग्वेज में मैंने जो देखी ना भाई उन दोनों की, वो साफ साफ बता रहा था, साफ साफ वो बॉडी लैंग्वेज जो है इंडिकेटर दे रही थी कि ये झूठ बोल रहा है, अंदर से पूरा हिल चुका था, ऐसा था सीन पूरा। खैर ठीक है, उसको जो भी है, वो जो बच्ची का बाप है उसके साथ जो भी उसका टर्म्स एंड कंडीशन है, वो तो सामने से कभी नहीं आएगा कि ऐसा ऐसा सीन है, कभी नहीं आएगा वो बंदा। उसको आना होता है ना कब की उसने सफाई दे दी होती थी और कि भाई ऐसा ऐसा नहीं है, ऐसा ऐसा उसने मेरे साथ करा, ये सीन था वो सीन था, उसको बोलना होता वो कब का बोल चुका होगा। इनफैक्ट ना मैं <laughs> मेरे पास एक मस्त आइडिया है, उसके इंस्टा अकाउंट पे मैंने तो खैर कमेंट किया था कि आप व्लॉगिंग शुरू करो, हम आपको व्लॉग व्लॉगर <laughs> बनता हुआ देखना चाहते हैं। तो ज़्यादातर लोग ऐसा कमेंट करो ना कि वो व्लॉगिंग में आए, कैसे भी वो व्लॉगिंग में आ जाए, तब मज़ा आ जाएगा ना, तब थोड़ा मसाला मिलेगा यार। पूरा फीका फीका सा है, एक ही साइड का, एक ही लोग जो है सॉरी टू से बना रहे हैं, एक ही लोग वो कर रहे हैं, थोड़ा खौफ होना चाहिए ना। तो देखो मैं तो प्रयास कर रही हूँ कैसे भी करके, मैंने अपनी चार पांच आईडी से मैसेज भी करा उनको कि भाई आप व्लॉगिंग शुरू कर दो, आप एक अच्छे वो वो। तो अभी आप में से भी अगर पच्चीस तीस लोग भी मैसेज कर देंगे या तो कमेंट कर देंगे कि सर व्लॉगिंग शुरू कर दो, मक्खन वाला होना चाहिए पूरा, जिससे शायद से व्लॉगिंग शुरू हो जाए। तब मक्खी मैडम की और जनाब की बॉडी लैंग्वेज चेक करना, दोनों हिल जाएंगे पूरे। लेकिन वो बंदा नहीं आएगा, वो बंदा बड़ा क्लासी है भाई, मैंने देख लिया कि वो बंदे को कितना पब्लिक प्लेटफॉर्म पे उसको डिफेम करा गया। डिफेम तो नहीं मैं बोलूँगी कि देखो शायद से हो भी सकता है, वो साइड भी नहीं पता मैं कि भाई उसने ऐसा करा होगा, मतलब मैडम को शायद से कुछ भी हो सकता है। लेकिन जितना मैंने इसको देखा ये मार खाने वालों में से नहीं है भाई, ये बड़ी शाणी है, पूरा एकदम षड्यंत्र टाइप रचती है, मार खाए ऐसी है नहीं। ये जो क्लेम कर रही थी कि मुझे ऐसा करा गया, मेरे साथ ऐसा हुआ, मुझे ऐसा बोला जाता था कि खाना बनाना नहीं आता है, ऐसे कपड़े ना पहनो, मार पार के तो नहीं, लेकिन कपड़ों का और उसका ही बोला था उसने शायद से। तो भाई देखो खाना बनाना तो आता सच में नहीं है इसको, अगर बोला होगा तो सच ही बोला होगा, क्योंकि जनाब ने खुद ने एक्सेप्ट करा था कि भाई नहीं आता उसको खाना बनाना। दूसरा कपड़ों को लेकर तो खुद तो तुम झोला छाप कपड़े हमेशा पहनना चाहती थी, तो कपड़े का तो इशू होना ही नहीं चाहिए, है ना। लेकिन उस बंदे ने कभी सफाई नहीं दी कि मेरा मेरा ऐसा इंटेंशन नहीं था। उस बंदे ने कभी ये नहीं बोला कि मकड़ी का और मकड़े का दोनों का लव लपाटा शुरू हो गया था शो के दरमियान, इसलिए मकड़े को निकालना पड़ा था शो से, है ना। जो उसका भाई है त्रिलोक, उसके कनेक्शन थे, जिस वजह से मकड़े को निकाल दिया था बीच शो में से ही, भगा दिया था। और मकड़े ने क्या बहाना दिया कि पापा की तबीयत ये थी, पापा की तबीयत वबीयत कुछ नहीं था, पापा की तबीयत तो अभी भी तुम्हारी ख़राब थी, तो क्यों जाते थे शूट पे? तो पापा की हेल्थ इश्यूज़ का जो बहाने थे वो कुछ भी सच नहीं थे। मकड़ा जो है, मकड़े का लव लपाटा था और त्रिलोक ने अपने कनेक्शन लगा के मकड़े को निकलवा दिया था। अब ये जो त्रिलोक है उसका दोस्त है वो पॉडकास्ट वाला, क्या dipika kakar आपकी दोस्त है? तो उसकी पॉडकास्ट में वो जाने से रहे, क्योंकि वो ऐसे ही तो तीखे तीखे सवाल पूछेंगे। तो मकड़ी और मकड़ा दोनों जाने से रहे, लेकिन वही है भाई कि पूछता रहता है क्वेश्चन वो हर लोगों को। मतलब फलक देख लो, सोनाली देख लो, मनीषा देख लो, सबको जितने भी गेस्ट आएंगे ना उनको, क्या आपकी ये दोस्त है? भाई हर किसी की दोस्त वो क्यों होने लगी?
लेकिन इंटेंशन यही है उनके पॉडकास्ट में लाने का इंटरव्यू के लिए लाने के लिए मकड़ी मकड़ा जाएगी नहीं, वो ऐसे ही लोगों के पास जाते हैं जो ये तीन क्वेश्चन करे ना, एक तो ये अफेयर वाला, एक मासूम रिश्ते वाला और एक और, ठीक है ना? तो वहाँ मकड़ी मकड़ा जाएँगे नहीं, पेड़ जो रहते हैं एकदम मीठी मीठी सी बातें करे, ही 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 वहाँ उनके पास ही जाएँगे। अच्छा जी, भाई इतना बैकग्राउंड नॉइस आ रहा था, इतना नॉइस आ रहा था, फ़ैन चल रहे, आवाज़ आ रही है मतलब थोड़ा तो एफर्ट डालो जनाब हाँ? और मैडम नहाने गई है, वो नौकर को पता, लेकिन लप्पू जनाब को नहीं पता, वो तो बोल रहे थे अपने नौकर से पूछ रहे कि मैडम कहाँ गई तो नौकर बोल रहा है कि वो गई है नहाने। हाँ सही है अच्छा बॉन्डिंग है दोनों पति पत्नी का भाई। अच्छा इतने नालायक है, बच्चे का कितना खाना खा रहा है, बच्चा कौन सी मेडिसिन खा रहा है, बच्चे को ये दे रहा है ए टू जेड चीज़ें बच्चे की शेयर करता है। और महा झूठी मैडम जो है, उनको लगता है कि बच्चे को नहीं कुछ भी हो सकता है, खाली लप्पू जनाब को जो है नज़र लग सकती है। भाई एक बार ये बंदी ने, ये खुद प्रेग्नेंट थी, प्रेग्नेंट लेडी को ऐसा थोड़ा बहुत वो होता है कि भाई ईवी लाइव वगैरह का, ठीक है, तो प्रेग्नेंट लेडी की नज़र उतारी जाती है। मतलब ये मैडम जो है जनाब को टीका लगा रही थी कि जनाब को नज़र ना लगे, मतलब डोरमेट पने की एक हद होती है भाई, ठीक है, हर कोई होता है थोड़ा बहुत अपने पति के प्रति भाई प्रेम होना होना, लेकिन डोरमेट होना अलग होता है, ये तो हद है भाई, ये लास्ट स्टेज पे हो, डोरमेट पने की भी लास्ट स्टेज पे है मैडम, मुझे लगता है। और बच्चे को ना ऐसे ही बोला था एक बार तो मैडम, ए मुटकू मुटकू, और जनाब ढोलकू बोलते हैं, ढोलकू ढोलकू, अरे अपनी मोटकी बीवी को भी देख लो, वो भी कुछ कम ढोलकू नहीं है। बच्चे को ऐसा बहुत वो करते रहे, बच्चे का तो बेचारे का जीना आराम कर रखा है इन दोनों पति पत्नी ने। एक वो भूतिया हँसी, बच्चा भी सोच रहा होगा कि भाई एक कम था गया इसका भूतिया हँसी, जो अभी एक और आ गया, हे क्या कर रहे हो, हे सबको अस्सलाम वालेकुम नमस्कार कर दो, सबको ये कर दो। पहले क्या होता था ना, जैसे हम हमारे बचपन में जब हम स्कूल जाने लगते थे तब मेहमान वहमान आते थे तो मम्मी थोड़ा बड़ा ही हाँकने के लिए कि बच्चे तो बच्चे होते हैं कि भाई इसको इतना आता है इतना आता है, देखो सुनाओ अंकल को आंटी को सुनाओ, तो तब ऐसा होता था। एटलीस्ट मैं सात आठ साल का तो बच्चा हो, बारह साल का तो हो, तब जाके सुनाए तो ठीक है, है अब उनकी तारीफें करे तो ठीक है। ये जनाब तो बच्चा भी एक साल का भी नहीं है, अभी बच्चे से ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं जनाब कि बच्चा सलाम वालेकुम नमस्कार करेगा, हे गाइस कैसे है आप लोग करेगा। भाई बच्चा उठा था, लिटरली उठा था बच्चा और क्लूलेस था कि क्या हो रहा है। बच्चे को थोड़ा कंफर्टेबल फील करा, बच्चे का डायपर चेक करे कि भाई सुसु कर दिया, ऐसा कुछ कर दिया, बच्चे को पानी वानी पिलाते, कुछ नहीं, बस बच्चा उठाए, ए ऐसा कर दो ऐसा कर दो, शर्म आनी चाहिए। मतलब थोड़ा तो पहले तो वेट भी करते थे कि बड़ा होगा बच्चा कमा के देगा, हमारा बुढ़ापा संवारेगा। अब तो ऐसा भी नहीं, आजकल के ब्लॉगर बच्चे का बड़ा होने का वेट भी नहीं करते, पूरा पैसा वसूल लेते, बेचारों को निचोड़ देते। मैंने तो ऐसे ब्लॉगर्स देखे ना, क्या ही बताऊँ, लॉकडाउन में एक ब्लॉगर था तो वो ना उसकी बच्ची को चोट लगी थी। अब चोट लगी तो कोई भी बाप क्या करेगा, पहले वो बच्ची को जो है भाई देखेगा वहाँ पे वो हल्दी वल्दी लगाएगा या तो डॉक्टर के पास लेकर जाएगा या तो कुछ ऐसी मेडिसिन जो घर पे होगी कुछ तो करेगा ना, मरहम पट्टी है ना, पट्टी वट्टी करेगा। ऐसा नहीं, उसने अपना कैमरा उठाया और दिखाने लगा कि देखो उसको ऐसा लगे बच्ची बैकग्राउंड में रो रही थी। मैं बोला हद होती है भाई, ऐसा कैसे कोई अपनी खुद की बच्ची के साथ ऐसा कर सकते हैं भाई कि उसको पड़ी नहीं है, उसको ब्लॉग बनाने की पड़ी है। तो ऐसा ही हाल है आजकल के ब्लॉगर का जो भी है भाई कि बच्चे के बड़े होने का वेट ही नहीं करते, खूब वो जो है एक्सप्लोर कर करके पैसा छाप लेते हैं, बच्चा दिखाओ व्यूज़ पाओ करके।
और ये जनाब ये नहीं कर रहे, जितने भी जो है ना बेबी ब्लॉगर जितने भी आ रहे हैं, दूसरा बच्चा भी तुरंत कर लेते इसीलिए ताकि व्यूज़ आएंगे। फिर नौ महीना पूरा कि ये मेडिसिन दी, ये हो गया, इधर किक मारा, उधर किक मारा, यहाँ गई वहाँ गई। फिर हॉस्पिटल भी, हॉस्पिटल के तो एक महीने व्लॉग चलते हैं कि ये बैग रेडी किया, फिर ये हॉस्पिटल है, यहाँ मैं सोऊंगी। <laughs> मतलब हद हो गया, हद हो गया है। और डिलीवरी व्लॉग तो भाई जहाँ पे अब क्या ही मैं बताऊँ, बहुत सारे लोगों को मैंने ऐसे देखा जहाँ पे लिटरली लेडी लेटी हुई है और इतना नॉलेज किसको चाहिए, इतना नॉलेज मुझे नहीं समझ आता है। डॉक्टर के पास ही जाएंगे ना, आप ये बता रहे हो कि डॉक्टर के पास जाना, तो डॉक्टर के पास जाएंगे तो डॉक्टर उनको गाइड करेंगे कि कैसे क्या करना है, कैसे तुम्हें आएगा बच्चा। तो हद होती है, इतना मतलब इस हद तक आ गए हैं ना। बच्चा बड़ा होगा उसको जो उसके स्कूल मेट होंगे नहीं बोलेंगे कि देखो हमने तुम्हारी डिलीवरी भी देखी, तुम्हारी माँ ऐसे लेटी हुई। तो ऐसे पेरेंट्स की वजह से बच्चों को आगे चल के तकलीफ हो सकती है। आप ना खाली सर्च करो माई डिलीवरी ब्लॉग वगैरह करके, आपको ना पूरी लाइन दिख जाएगी जहाँ पे ये सब हो रहा है, ठीक है। लेटी हुई है महिला है, फिर रो रही है, लेकिन कैमरा बंद नहीं है। मतलब ये प्राइवेट मूवमेंट रहता है ना, तो इंसान चाहता है कि भाई आप कैप्चर ज़रूर करें, लेकिन पति पत्नी के लिए हाल ही है ना कि भाई वो देखे फिर वो एक मेमोरी रहे, लेकिन मेमोरी नहीं, मेमोरी मोनेटाइज होनी चाहिए। रो रही है, तड़प रही है, तो भी वो लोगों को दिखना चाहिए कि कैसे करा रही थी। भाई इतनी डीप नॉलेज किसी को नहीं चाहिए भाई साहब, लेकिन इनको अच्छे से पता है कि क्लिक्स कैसे आएंगे। सोचो इस इस हद तक इंसान सोचता है ना कि कैसे आदमियों की क्लिक लाए। ये क्लिक आदमियों की लाने के लिए है, क्योंकि अंदर तुम जाओगे जो जो भी होगा डिलीवरी रूम में, वहाँ तो डॉक्टर है ही गाइड करने के लिए। तो ये ऐसा ई ई ऊ वाला किसको चाहिए ये सब चीज़ें। तो ये आजकल के ब्लॉगर ना हर हद पार कर रहे हैं खाली क्लिक्स के लिए। और शर्म की बात है भाई, शर्म की बात है। पैसा तो तुम कमा लोगे, लेकिन ये तुम्हारा प्राइवेट मूवमेंट बेच करना इस कीमत पे ना। तो ये तो हो गई ब्लॉगर की बात। बात करते हैं मैडम की। मैडम ने जो पाउडर सूट पहना था ना, बाप रे, जो पीले कलर का हल मस्टर्ड येलो टाइप का जो सूट पहना था, देखो मैं झूठ नहीं बोलूँगी, मैं बीमार हूँ, मैं झूठ नहीं बोलूँगी, उससे अच्छा ड्रेसिंग सेंस और अच्छे अच्छे से बन ठन के ना मेरे यहाँ पे जो खाना बनाती है ना दीदी, वो आती है, और जो मेरे घर का पूरा काम करते हैं जो दो तीन आंटियाँ हैं, वो अच्छे से साड़ी पहनते हैं, लेकिन इतने अच्छे तरीके से, ऐसा नहीं कि महंगी महंगी साड़ी है, नहीं, लेकिन एकदम वेल ड्रेस भाई, अच्छे तरीके से बाल बनाए हैं, साड़ी पहनी है, प्लस जो दीदी है उनके तो दो बच्चे हैं खुद के, वो भी अच्छे से रेडी होके आते, पर्स वर्स डाल के एकदम स्टाइल से आते भाई, है ना। बोलते ठीक है भाई, अपना भी एक है रुतबा है। तो मैडम ना उनसे भी बदतर लग रही थी पाउडर सूट पहनकर। और मैडम क्या बोल रही है, <laughs> लोग हमें कहते, लोग क्यों ना कहे, तुम इन्फ्लुएंसर हो, तुम ये कैसा इन्फ्लुएंस कर रही हो, हाँ क्या क्या इन्फ्लुएंस कर रही हो तुम लोगों को। मतलब तुम्हें ऐसा लगता है कि अब मैं मैंने एक वक्त पे एक्टिंग कर ली, मैं एक सुपरस्टार थी तो मैं कुछ भी करूंगी चल जाएगा, नहीं चलता है ना मैडम जी, आप एक इन्फ्लुएंसर हो और आप लोग एक्सेप्ट क्यों नहीं करते। मतलब ननद भाभी का समझ नहीं आता, वो ऐसा क्लेम कर रही थी, रसगुल्ले भी कुछ कम नहीं है, कि आपको क्या लगता है आप ये कमेंट कर रहे हो कि मुझे कुछ नहीं आता। हाँ नहीं आता, नहीं कैसे आता है, और तुम ये बोल कैसे सकते हो, तुम एक इन्फ्लुएंसर हो ना, स्किल नहीं है मतलब तुम ये मान रही हो ईजी मनी आ रहा है लेकिन स्किल नहीं है, नहीं आता नहीं है तो नहीं है। ये अच्छा है भाई साहब।
और ऐसे लोगों को तो लताड़े लगानी चाहिए कि ये कैसा इन्फ्लुएंस कर रहे हो तुम। देखो इस पॉइंट पे ना सच में जो कमेंट करते हैं ना लोग कि माँ बेटा माँ बेटा, सच में ऐसा लगता था जनाब जब कैप पहनी थी और जब मक्खी मैडम नाइटी पहनकर दुपट्टा लगा के आई थी ना, सच में ऐसा लग रहा था कि सुटारा बेगम की जो है ना जिठानी हो वो। देवरानी भी मैं नहीं बोलूँगी, सुटारा बेगम भाई अच्छे से वेल ड्रेस रहती है, अच्छे से सूट पहनती है, बाल बनाती है, नहाती धोती है, तो सुटारा बेगम की जेठानी लग रही थी मैडम पूरी। और ऐसा लग रहा था कि जैसे भतीजा हो जनाब उनका, बेटा बेटा हो उनका, ऐसा लग रहा था। तो ये हालत हो जाती है फिर मैडम को कुछ नहीं पड़ी दीन दुनिया की, लेकिन मैडम खुद पे तरस खाओ और ये गलत इन्फ्लुएंस करो। ठीक है, फोर्टी प्लस होगी मलाइका तो फिफ्टी तक है भाई, फिफ्टी प्लस है मलाइका, कैसे रहती लेकिन अच्छे तरीके। और नल्ले जनाब क्या बोल रहे थे कि ये नहाने गई थी तो मैं चाय, मैंने इसको बोल दिया मेरे को चाय बना दो, मैंने पी लिया। मतलब जनाब ने दाल चावल कैसे बनाए होंगे जब वो एकदम आइडल एकदम हस्बैंड बनने के लिए ना, स्टार्टिंग में तो इतने भाई व्लॉग मुझे लगता था कि भाई कितना अच्छा लड़का है कि भाई कैसे मैं उसका ध्यान रखता हूँ, जब उसको वो होता है तब उसने दाल चावल बनाया था तो कैसे बना लिए होंगे। जो इंसान खुद से चाय तक नहीं बना सकता और खुद का प्रोटीन शेक भी नहीं बना सकता, इसका सी सेक्शन से डिलीवरी हुआ था ना, पंद्रह दिन हुए थे, घर पे आई जनाब के लिए शेक बना रही थी। मुझे लगता है कि खुद के लिए प्रोटीन शेक बना रही थी लेकिन जनाब के लिए बना रही थी क्योंकि जनाब जिम पे जाते थे। सोचो इतना बड़ा मैन चाइल्ड है वो, उसने दाल चावल बनाए होंगे खाली क्लिक्स पाने के लिए कि अच्छे अच्छे कॉमेंट आए ना उसलिए, ऐसा था। तो जनाब जो है वो खुद से चाय भी बना के नहीं पी सकते, पानी भी मुझे नहीं लगता वो मैडम को ही बोलते होंगे। और जो सुट्टा मारते ना उसमें भी मैडम जो है ना लाइटर आगे करके सुट्टा भी जला के देती थी, ऐसा होगा। <laughs> हम दोनों ही पीते एक साथ। <laughs> तो मैं खुद का भी जला लेती जनाब का भी, क्या ही फर्क पड़ता है गाइस। और एक बात मुझे समझ नहीं आ रही कि ये जो बेबी रूह है वो रसगुल्ली को बोलेगा बुआ, जनाब को बोलेगा पापा, चाचू, लेकिन खाली मैडम मक्खी को बोलेगा अम्मी। देखो समझ जाओ आप, ये ना जानबूझ के ट्रिगर्ड करने के लिए, उसको पता है कि ट्रिगर्ड कौन होगा, हिंदू ऑडियंस। तो हिंदू ऑडियंस ट्रिगर्ड हो जाए कि भाई देखो ऐसा ऐसा है, ये तो ऐसी हो गई वैसी हो गई, भाई भाव मत दो उस औरत को, ठीक है, भाड़ में गई, भाव मत दो। वो यही चाहते कि ट्रिगर्ड करने के लिए, वरना इतने ज़्यादा रिलीजियस होते तो जनाब को अब्बा बोलते थे, है ना, वो बच्चा अब्बा बोलता था, और ये बुआ को क्या बोलते, फुफ्फी खाला, हाँ वो बोलता था बच्चा। जैसे कि ये लोग भी बोलते हैं ना अपनी जो बुआ है उसको खाला बोलते हैं कि फुफ्फी बोलते हैं। तो बच-, ये लोग इतने रिलीजियस होते हैं ना तो रसगुल्ले को भी ऐसे बुलाते, खाला या फुफ्फी, ऐसा तो नहीं बुलवाते हैं, उसका मतलब ये इतने ज़्यादा रिलीजियस है नहीं। वो जानबूझ के किसी के सेंटीमेंट हर्ट करने के लिए ऐसा करवाते हैं कि अम्मी अम्मी, और ये भी बार बार अम्मी अम्मी, लेकिन इसकी मम्मी ने गलती से एक बार बोल दिया था मम्मी, क्योंकि कैमरा ऑफ होता है तब मम्मी ही बुलवाएंगे, लेकिन ये है कि भाई हाँ ऐसा होना चाहिए कि देखो मुस्लिमों से भी मुस्लिम है फैज़ा बेगम हमारी, ऐसा है पूरा सीन, ठीक है। अच्छा ईद जाने के दस दिन बाद ईद मना रहे हैं, सोचो कंटेंट के लिए क्या क्या नहीं पढ़-, करना पड़ता है। सोचो कि भाई ईद का कंटेंट नहीं जाना चाहिए, तो ईद मना रहे, वापस से बिरयानियाँ खा रहे हैं, शीर खुरमा खा रहे हैं। अच्छा शीर खुरमा में तो ड्राई फ्रूट्स भी डाले थे रसगुल्ली ने, जनाब को तो ड्राई फ्रूट्स पसंद नहीं है। एक आप ना उन दोनों का इंटरव्यू है जहाँ पर मैडम की पहली ईद है, मैडम ने बहुत सारी बैंगल्स पहनी हुई है, सूट पहना है, उस वक्त पे अच्छे से रहा करती थी ब्लॉगिंग से पहले वो।
तो मैडम ने ना वहाँ पे शीर खुरमा बनाया था, जहाँ पे जनाब के लिए अलग बनाया था एक बाउल में कि जनाब जो है ड्राई फ्रूट्स वाला खाते नहीं, तो भालो पे ने बनाए तो खाने लगे जनाब, सही है। लेकिन उस टाइम पे वहाँ पे भी नौटंकी तो उसको चालू ही थी कि भाई देखो मैं अपने पति को कितनी प्रायोरिटी देती हूँ, ऐसा है ना, पतिव्रता पत्नी है एकदम। अब ये पतिव्रता पत्नी या तो खुशी है, ये है वो है, वो दूसरी पार्टी को दिखाने के लिए कि देखो मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश हूँ। लेकिन मैडम आपके डार्क सर्कल चिल्ला चिल्ला के गवाही दे रहे किसी चीज़ की कि सुकून की कमी तो है बहुत अच्छी खासी। और देखो बेसिक थोड़े बहुत डार्क सर्कल होना बुरी बात नहीं है, और किसी के भी होते हैं आजकल लाइफस्टाइल ऐसे, लेकिन इतने काले घने और आंखें अंदर चली जाए इतने डार्क सर्कल, ऐसा नहीं होता भाई। और जनाब एक्साइटेड है मैडम की न्यू जर्नी को लेकर। तो देखो मुझे किसी मेरी हनीबी ने कमेंट सेक्शन में लिखा था कि जो जो लेडीज़ रहती हैं जिनका सी सेक्शन से डिलीवरी होता है उनको तीन साल तक वो बच्चा ऐसा डॉक्टर वो मना करते कि उनको है ना प्रेग्नेंट वगैरह नहीं हो सकती क्योंकि उनका सी सेक्शन से हुआ होता है। तो ये जो नई जर्नी है ना वो है सूरत लेस गोटा पट्टी का कुछ तो बिजनेस होगा, जमील भाई है ना, डिज़ाइनर जमील भाई से शायद से सूट सिलवा के वो कुछ ऐसा बिजनेस करेगी कपड़ों का ही, क्योंकि कपड़ों से आगे इनका दिमाग है नहीं मुझे जहाँ तक पता है। या तो लेस वगैरह सूरत में एकदम सस्ते मिलते हैं, गोटा पट्टी ये वो वो, तो ऐसा कुछ ना कुछ तो करेगी, चीप मटेरियल और गोटा पट्टी वाला सूट वगैरह। और मैडम जो है अपने आप को डिज़ाइनर तो समझती ही है, तो पिपी का फकड़ की डिज़ाइन और सिलाई से जो सर्विस वाले भैया है वो सिल देंगे तो हो गया भाई, है ना, मस्त ओवर प्राइस बेचेंगी फिर। तो यही है। बाकी मक्खी मैडम मुझे नहीं लगता प्रेग्नेंट होगी। वो जो है ना वो जो <laughs> बेबी जो है वो है बिरयानी बेबी, मतलब कि जो बिरयानियाँ खा खा कर या तो हर दूसरे दिन चिकन मटन गोश्त खा खा कर जो हुआ है ना वो वो उस वजह से उसका पेट फूला है। प्रेग्नेंट मुझे नहीं लगता मक्खी मैडम होगी। और दूसरा अभी नहीं है। <clears throat> और दूसरा कि ये जो मक्खी मैडम है उनका एक और पैटर्न मैंने देखा और किसी ने कमेंट में भी लिखा था कि कॉफ़ी आप एक पैटर्न देखो मैडम का, जितना चिकन मटन नहीं बनाती रसगुल्ली ना जो सुटारा जी हाँ रसगुल्ली के ससुराल वाले मैडम को देख लो हर दिन जो है वो चिकन मटन चिकन मटन यही बनाती, क्योंकि उसको अच्छे से पता है कि ट्रिगर्ड किसे करना है। और अगर वो जो ट्रिगर्ड हो गए तो फिर वो कमेंट करेंगे, फिर वो जो है विक्टिम दिखेंगे, क्योंकि डिफेंड करने फिर कौन आएगा, टारगेटेड ऑडियंस है ना। तो वो फिर जब डिफेंड करेंगे ही उसको पता ही अच्छे से, और वहाँ पे वो विक्टिम दिखेगी कि देखो ये लोग कैसे उसको परेशान करते हैं, इनसे इसलिए नफरत करते हैं क्योंकि ये हो गई वो हो गई। पहली बात भाई वो किसी की नहीं, वो मुझे नास्तिक लगती है सच में, वो किसी की सगी नहीं है, वो कोई धार्मिक लेडी नहीं है, समझ जाओ आप। जिस नाम ने उसको पहचान दी, जिस नाम से उसको जाना गया, उसने एक सेकंड नहीं लगा, और एक बार नहीं उसने दो बार करा, ठीक है। पहले एंथोनी में चली गई फिर इधर आ गई। तो वो ना तो वो हिंदू धर्म की है, ना वो मुस्लिम धर्म की है, ना ही वो क्रिश्चियन क्रिश्चियनिटी को उसने दिल से एक्सेप्ट करा था। उसका ये है कि भाई ठीक है अपना काम बनता, फिर वही है सीन पूरा, ठीक है। वो कुछ रिलीजियस नहीं है, खाली उसको अच्छे से पता हो गया कि भाई देखो एक एक्ट्रेस है प्लस वो एकदम नॉर्मल मिडिल क्लास मुस्लिम की तरह जीती है, तो लोगों को अच्छा लग रहा है, दिलचस्प लग रहा है कि देखो भाई है ना कितनी ज़्यादा ये धार्मिक है, तीन वर्ड सीख लिए।
और तीन वर्ड बोलती रहती तो भाई सब समझ में आता है। मक्खी मैडम एक वक्त बहुत बेवकूफ़ बना लिया इन लोगों ने, अब तो बहुत बस हो गया भाई। तीन चार साल से लगातार बेवकूफ़ बना रहे और डांट रहे एक बार जब <laughs> मैं तो फिराक में हूँ कि वो जो सामने पार्टी वाला बंदा ब्लॉगिंग शुरू कर दे, भाई मैं खुद प्रमोट करूँगी उसके ब्लॉग्स को। बस एक बार बंदा आ जाए, मैं तो कमेंट करती हूँ, आप भी कमेंट करना प्लीज़, कुछ लोग तो करो यार कि सर ऐसे मक्खनबाजी करो, सर आते मज़ा आ जाए, <laughs> सर सर करो उसको। थोड़ा थोड़ा ताव में अगर ब्लॉगिंग शुरू करें तब मजा आए, तब पूरा ये जो सॉरी टू से कितना निकलता है देखते हैं हम लोग भी। <laughs> भाई देखो ये लोग ना इतने नालायक है, बच्चा सो रहा है, ठीक है, बच्चा तो बेचारों को पूरा दिन परेशान करते रहते, ये बोल के दिखा वो बोल के दिखा, बच्चा कुछ भी करते मतलब थोड़ी भी प्राइवेसी नहीं बचेगी। खेल भी रहा होता है ना वहाँ भी कैमरा लेके पहुंच जाता है रिएक्शन निकलवाने के लिए। शर्म करो, शर्म करो नलायक हो। तो बच्चा बेचारा सो रहा है आराम से, वहाँ पे भी जनाब चला गया और ये <laughs> हू, हू, करे रहे, बच्चा सो रहा है, मैनरलेस लोग, तुम्हारा ही बच्चा है वो, सोने दो रात में तो उसको सुकून से सोने दो। मतलब ये फाइव बी एच के बनाया क्यों है जब वहीं पे करना है, सेम बेड पे खाना है, वो बच्चे की प्राइवेसी की धज्जियाँ उड़ानी है, सेम बेड पे बैठ के बच्चे को परेशान करना है, फुसफुसाना है, तो भाई वो डाइनिंग टेबल क्यों रखा है वहाँ पे, वो सुमो पहलवान वाला, वहीं पे खाना है तो। और फाइव बी एच के क्यों बनवाया जब एक ही जगह पे सब कुछ करना है भाई, कहीं और जाके वो करो बातचीत, बच्चे को तो सुकून से सोने दो बेचारे को। और जनाब ने सच बोल दिया भाई, तथ्य उगल दिया जनाब ने कि भाई आज जो है अम्मी कुछ ले नहीं रही है, दे रही है, वो भी दिल से। तो अम्मी बोली हाँ बेटा देंगे ईदी। लेकिन जैसे जनाब ने पर्स छीन लिया ना शर्मिली जी का, भालू अप्पी को बहुत ज़्यादा इनसिक्योरिटी होगी। बोले अरे इसमें तो हमारा भी हमें भी हमारा भी हिस्सा था, हमें भी मिलना था, हमें भी मिलना था। मतलब इतना छोटा दिल कैसे हो सकता है, मतलब लाखों में कमा रही है बंदी, इसका मुफ्त की पैसे पे ध्यान है क्योंकि जनाब ने दिए थे शर्मिली जी को देने के लिए, इसका इतना बड़ा दिल नहीं है। शर्मिली जी उधार मांग रही थी उससे दो हज़ार रुपये की मैं दे दूंगी तुम्हें, वो जनाब से लेकर ही देंगी, है ना। इतना छोटा दिल है कि खुद का पैसा नहीं खर्चा होना चाहिए, ना ना ना, मुफ्त में मिल रही थी ईदी जनाब की दी हुई, ले गए तो बड़ा भालू अप्पी को बुरा लग गया। खैर जनाब ने तो मजाक किया था, फिर भालू अप्पी को और नल्ले गुटका किंग को पाँच पाँच हज़ार की ईदी दी और बाकी लोगों को भी ईदी दी जनाब ने, लेकिन भालू अप्पी का बहुत दिल छोटा है भाई साहब। और ना ये जो हम साथ साथ है वाला व्लॉग तो ठीक ठाक था जनाब का, इतना बुरा नहीं था ना अच्छा था, लेकिन ये हम साथ साथ है शुरू इसलिए हुआ है क्योंकि मोटर लाफिका का ये पूरा प्लान है। मोटर लाफिका जो है ना वो विक्टिम कार्ड प्ले करना चाहती थी सबसे पहले, ठीक है, कि एक बेचारी औरत जिसकी जो है सास ननद आती नहीं है वो और अपनी उसकी माँ जो है वो बच्चे को संभालती रहती है, लेकिन वो प्ले हो नहीं पाया अच्छे से क्योंकि अब तो हमें समझ आ गया मोटर लाफिका का, तो वो विक्टिम कार्ड जो है वो चल नहीं पाया। अब क्या करे, अब भालोपी जो है उसके तो व्यूज़ अच्छे हैं क्योंकि जो शर्मिली जी एंड मोदा मंडली है सब भालोपी की तरफ, भालोपी की टीम मजबूत है। अब मोटर लाफिका कितना ही पे करेगी, तो मोटर लाफिका नहीं है हम साथ साथ है वाला नाटक वापस से शुरू करवा दिया। वरना मोटर लाफिका का तो यही था कि मेरी फैमिली, मेरा पति, मेरा बच्चा, लेकिन व्यूज़ नहीं आ रहे, फिर भी बच्चा दिखा कर भी मोटर लफिका के तो। तो ये हम साथ साथ वाला ड्रामा इसीलिए शुरू किया गया है, ठीक है। और भालू अपनी नलायक को देख लो, शादी में गई थी ये ऐसा बिना दुपट्टे का, ऐसा दुपट्टा सरक रहा है कहीं पे भी, और यहाँ पे एकदम हिजाबी बन गई, खाना खा रही तो पूरा हिजाब लपट लिया। अच्छा भालू अपी तुम भी कुछ कम नहीं हो। फ्रेंड्स ऐसी बात नहीं है, आपको तो पता ही है हमारे यहाँ पे कोई काम करने वाला नहीं है, सिर्फ हम ही कमाने वाले हैं, तो फ्रेंड लोग नाराज हो जाएंगे तो कैसे चलेगा फ्रेंड्स, इसीलिए बांधना पड़ा फ्रेंड्स, आप भूल जाओ ना। हाँ फ्रेंड्स, हिजाब हमारी फैशन के लिए नहीं था, ऐसा हमें जो है रियलाइजेशन हो गया है, इस वजह से जैसा मुझे मान लिया फ्रेंड्स। ओके टाटू, बहुत घबराहट होती है, प्लीज हमारे चैनल को अनसब्सक्राइब मत करिएगा, वरना आपको तो पता है हम ब्लॉग नहीं बना पाते तो हमें कितनी घबराहट होती है। तो फ्रेंड्स हम एक ही कमाने वाले हैं, अब तो गुटको हमारे रिचार्ज कराने की स्थिति पे भी नहीं है फ्रेंड्सू। अब हो गया थोड़ा आ, मतलब गुटखा पानी का बंदोबस्त हो गया भाई नहीं दीदी, और हो गया है, अम्मी ने भी दिए तो सात आठ हज़ार हो गए। तो गुटखू का जो है दो महीने का नहीं, बहुत खाते, एक महीने का स्टॉक तो आ जाएगा फ्रेंड्सू। ओके फ्रेंड्सू, पता नहीं गुटकू जो है वापस से मोदा जाने की जिद कर रहे हैं, लगता है पेटीएम में थोड़ा पैसा डाल के उनका मुंह बंद करवाना पड़ेगा, या तो गुटखे की पुड़िया ही डाल देती हूँ, मुंह ही बंद हो जाए। ओके टाटू।